जैन सातियो, अजमेर के काड़ बिसन अविस्तिली में कोटा एर रिकोर से अवजित की जा रही सेना भरती का आज पंदरवाद दिन था पिछले रविवार की तरह इसवार भी रविवार को अपकास है यानि रविवार को सेना भरती दोड नहीं हुई जबकि भरती की अन्य पिरक्रिया जा रही हैं यानि जो युवा अब तक दोड में सफल रहे हैं उनकी सेना भरती की आगे की पिरक्रिया की जा रही हैं इसके अलावा यदि बात करें अब तक की सैनाबर्ती रेली की तो 11 जुलाई से शुरू ही सैनाबर्ती में अभी तक 38,95 युवा दौड में सामिल होई हैं और इन मेंसे 4100 युवा दौड में पास होई हैं यानि अगर देखा जाए तो 41,00 में से कुल 28,22 युवा अभी तक मेडिकल में फिट होई हैं वहीं बात करें सैनाबर्ती में सामिल होने वाले युवाँ की तो इन 16 दौनों में जो दौड होई हैं इसके लिए 56,618 युवाँ ने ओर रावेजन कराया था और इन मेंसे 14,500 युवा दौड में सामिल होने ही नहीं पहुँचे हलाकि इनमें वो युवा भी सामिल हैं जो दौड में सामिल होने तो पहुंचे थे लेकिन एड़मिट कार्ड में कमी के चलते वे प्रिहाइट मेजरमेंट में रिजेक्ट होने पर ये युवा दौड में सामिल नहीं हो पाई इन तहसीलों से सेनावर्ति में सामिल होने के लिए कुल 4150 युवा ने उनलाइन अबेदन किया है ये युवा एने वेट्स ते रेणी के लिए सेनावर्ति में भागोंगे और सभी युवा जो सामिल होने वाले हैं उन्हें 72 घंटे पहले की कोरोना नेगरटीव रिपोर्ट साथ में जरूर लेकर जानी है और अपने सभी दस्ताविजों के साथ एंट्री वहाँ पर करनी है क्योंकि सैनावरती में आपके एड्मिट कार्ड आपका आधार कार्ड और आपका आईटी PCR जाज रिपोट इन तीन दस्ताविजों को जांच करने के बाद में आपको इंटिर दी जा रही है इसके अलाब साथ हुआ से चाहीं कि वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें दोस्तों के साथ में ज्यादा से जळा सेखे तो चलिए साथी फिरूला करते आप से सेनावर्थी से जुड़ी किसी नए ब्रेट के साथ तब तक साब्धान रहें दलालों से दूर रहें अपना और अपनों का ख्याल रखें जैन जै भारत वंदे मात्रम